सुबह की शुरुआत होती है ठाकुर जी की कृपा से और सबसे पहले जो है ठाकुर जी को भोग लगाया जाता है दूध का। तो इतना काम करने के बाद ही बाकी का काम मैं शुरू करती हूँ। और क्योंकि आजकल ठंडा है तो ठंडे में थोड़ा सा मेरा नियम इधर उधर हो रखा है। और आज जो है ना बच्चों का tiffin रेसिपी एक शेयर करूँगी, आप लोग भी ट्राई करके देख सकते हैं। Tiffin रेसिपी इस तरह से बना के बच्चे बहुत ही ज़्यादा खुश होते हैं और बहुत उनको अच्छा लगता है। और यहाँ पे चाय बनने की तैयारी चल रही है, दूध और पानी एक साथ उबल गया आएगा तो इसके बाद अदरक वगैरह डाल के मस्त एक चाय बनाएँगे। तब तक मैं जो है आ, बनाएँगे Cheeze Paratha. तो चीज़ को मैंने ग्रेट कर लिया इस तरह से। छोटे छोटे मैं चार पराठे बनाऊँगी क्योंकि tiffin के लिए ही खाली बना रही हूँ। तो देखिए आलू आटा में थोड़ा सा नमक डाल के हम लोग इसको गूंद लेंगे, बिल्कुल रोटी के जैसे ही गूंदना है। तो सबसे पहले तो मैं दो रोटी अलग से बना के तैयार कर लूँगी क्योंकि ये खाने के टाइम पे मतलब जो जाएँगे ना तो ब्रेकफास्ट में रोटी और थोड़ी सी दूध पी के ही जाएँगे और किसी किसी दिन मैं केलॉग्स भी दे देती हूँ। तो इस तरह से इनकी दो रोटी बनाने के बाद हम बनाना शुरू करेंगे आ, उनका Cheeze Paratha. रोटी में जितनी हम आटा लगाते हैं, मतलब मीडियम साइज़ का रोटी में जितने आटा हम लगाते हैं उससे आधे साइज़ का मैंने Cheeze Paratha बनाया। Cheeze Paratha में रोटी खूब पतली सी बेलनी पड़ती है और ताकि ये ज़्यादा जितना मोटा हो जाएगा ना बाद में खाने में उतना ही दिक्कत आएगी, तो अच्छा नहीं लगेगा, टेस्ट नहीं आएगी। तो देखिए रोटी को मैंने एकदम से पतला बेल लिया और आधे पार्ट में चीज़ को भर दिया है। पूरे में चीज़ नहीं डालनी है, आधे में चीज़ को भर के फिर इस तरह से फोल्ड कर लिया और इसको एक हाफ सर्कल का शेप दिया है। फिर फॉर्क से अच्छे से दबा के जो ओपन पार्ट है इसको सिक्योर कर लिया, साथ साथ में एक डिज़ाइन भी बना लिया है और घी से सेक के बना लिया है मैंने Cheeze Paratha. पराठे को आलू के पराठे जैसे ही घी से सेकना होता है, इसीलिए मैंने सेकना अलग से और आपको नहीं दिखाया। हफ्ते में एक दिन इनको इस तरह का tiffin अलाउ रहते हैं जिसमें वो सॉस वगैरह ये सब चीज़ें लेके जा सकते हैं। तो आज Cheeze Paratha के साथ मैंने इसीलिए आज सॉस ही दे दिया है और क्योंकि Cheeze Paratha है फिर भी मैंने एक एक फल इनको ज़रूर देती हूँ, क्योंकि देखो बच्चे में फल खाना, बच्चे में क्या बड़े में भी फल खाना बहुत अच्छा रहता है। और फल खाने से क्या होता है ना, बहुत सारी चीज़ें बहुत ज़्यादा प्लस पॉइंट्स रहते हैं, वेट लॉस से शुरू करके हर चीज़ रहती है। वैसे तो बच्चों का वेट लॉस की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उनके स्किन में जो ग्लो रहता है और उनका जो बढ़ते हैं ना, बढ़ते हुए बच्चों के लिए फल बहुत ही ज़रूरी रहती है। अब सबसे पहले तो मैंने देखो tiffin विफिन बना लेती हूँ क्योंकि तब तक बच्चे थोड़ा सोए रहते हैं। ठंडे के समय है तो मैं भी एकदम से सवेरे नहीं उठाती हूँ उनको, जबकि उनके मॉर्निंग स्कूल ही है, सुबह सुबह ही उठते हैं, लेकिन एकदम से चार बजे पाँच बजे मैं उनको कभी नहीं उठाती हूँ।
इसके बाद जैसे ही बच्चे उठ जाते हैं और अपना फेस वॉश कर लेते हैं और बाकी के काम करके नाश्ता पानी कर रहे होंगे, तब तक जो है मैं बिस्तर वगैरह झाड़ के साफ़ कर लूँगी। तो क्योंकि देखो मुंबई में जब मैं थी तब बिल्कुल ठंडा होता नहीं था और यहाँ पे काफ़ी ठंडा होता है, तो लाइफस्टाइल में काफ़ी फ़र्क पड़ा है और बच्चों का भी बहुत ज़्यादा चेंजेस हो गया है, जिस वजह से बच्चों में भी बहुत फ़र्क आया है। जैसे उनके सारे दोस्त जो थे वो भी अलग हो गए हैं। यहाँ पे उनके जान पहचान के लोग बहुत कम है, स्कूल में ही खाली दोस्ती है। और इस जगह पे जहाँ पे हम लोग अभी आए हैं तो नया है, यहाँ पे कोई दोस्ती अभी तक हुई नहीं है, तो इस वजह से बच्चे भी थोड़ा सा आ, उनको भी एडजस्ट करने में टाइम लग रहा है। बच्चों का तैयारी हो गई है लगभग, मेरा भी सारा काम सवेरे का हो चुका है, जैसे tiffin बनाना, तैयार होना, तो मैं इस टाइम पे झाड़ू मार लेती हूँ। झाड़ू वैसे नॉर्मली मैं नींद से उठ के सवेरे ही लगा लेती हूँ, लेकिन आजकल ठंडे की वजह से मैंने आपको कहा ना थोड़ा बहुत मेरा रूटीन में जो है डिफरेंस आया है। तो देखो इसी तरह से ना मैं कोई भी समय खाली नहीं छोड़ती हूँ और अकेले लगभग देखो हस्बैंड जो है ऑफिस के काम से ज़्यादा से ज़्यादा बाहर ही रहते हैं और मुझे घर का सारा काम अकेले ही संभालना पड़ता है। मम्मी पापा अभी आए हैं और थोड़े दिन में चले भी जाएंगे और बच्चों का पूरी जिम्मेदारी मेरे ऊपर रहता है। और देखो सीढ़ी से हम लोग आ गए, आज लिफ्ट नहीं चल रही थी तो सीढ़ी से ही आना पड़ा। उतरना तो बहुत आसान रहता है, लेकिन जब चढ़ के जाएंगे तब हो जाता है मुश्किल। एक्चुअली हमारे ज़िंदगी में भी ऐसा ही होता है, जब हम कोई गलत आदत में जाते हैं ना तो बहुत आसानी से उसको एक्सेप्ट कर लेते हैं, जबकि उस आदत को जब हम हमें छोड़ना पड़ता है या कोई अच्छी आदत की तरफ बढ़े ना तो हो जाता है बहुत ज़्यादा मुश्किल। तो ये देखो मैं वापस आ गई बच्चों को स्कूल से छोड़ के और मैं अभी सीढ़ी से चढ़ चढ़ के जा रही हूँ। ऊपर चढ़ने में मेरी हालत सच्ची में ख़राब होता है। और देखो पीछे लिफ्ट काम नहीं कर रही है, लिफ्ट बंद पड़ी है, जाना है नौ फ्लोर तक। तो चलो जाके थोड़ा सा मैंने बैठ गई थी, थोड़ा सा रेस्ट किया पाँच मिनट के लिए। उसके बाद नाश्ता करके फिर शुरू हो गई मेरा जो पोछा बाकी था तो पोछा मार लिया, क्योंकि मैं जब सवेरे स्कूल रहता है और अकेले ही सब कुछ करना पड़ता है ना तो बिल्कुल समय ही नहीं मिलती है चीज़ों का। मॉर्निंग का पूजा भी जो मैं बच्चों को स्कूल छोड़ने के बाद झाड़ू पोछा करती हूँ और उसके बाद ही मैं नहा धो के फिर मॉर्निंग का पूजा करती हूँ। जब बच्चे मुंबई में थे तो बस में जाते थे तो मैं मॉर्निंग का पूजा बहुत जल्दी कर लेती थी, लेकिन और उस समय उनका स्कूल का टाइमिंग भी थोड़ा पीछे था। लेकिन अभी मॉर्निंग स्कूल हो गया है और बच्चों को मुझे ही छोड़ना पड़ता है, तो ये सारे चीज़ों के वजह से नियम थोड़ा सा चेंज हो गया है। कई लोग पूछते हैं कि दीदी किस तरह से करेंगे, मॉर्निंग में नहीं हो पाती है पूजा तो कैसे करेंगे। तो देखो अपने अपने हिसाब से कर लो, जैसे आपका दिन जीवन शैली है ना उस हिसाब से आप कर लो।
और ये नीचे बैठने के लिए छोटे-छोटे गुदरी जैसा बनाया है, मेरे सासू माँ ने बनाया है आसन जैसे, पुराने कपड़ों से बना हुआ है, बहुत ही काम की चीज़ है। अभी तक घर में बिल्कुल सोफ़ा भी नहीं है, डाइनिंग टेबल भी नहीं है, तो ये बड़ा काम का चीज़ है। यही हमें नीचे जब हम खाना खाते हैं ना तो इसी में बिछा के खाना खाते हैं। और मुझे उसका एक कवर भी बनानी है, तो कवर के लिए मैंने कपड़े भी ढूंढ लिया है, बस टाइम नहीं मिल रहा है, तो एक दिन बैठ के मैं ये सारे काज कवर भी ज़रूर बना लूँगी। मुझे एक और चीज़ बनानी है, मंदिर की पर्दा मुझे अपने हाथों से बनाना है। एक बार मैंने वैसे तो अमेज़न से ऑर्डर करने के लिए सोच भी लिया था, लेकिन फिर लग रहा है कि एक बार अपने हाथों से बना के देखूँ, क्योंकि हाथों से कोई चीज़ बना हुआ रहता है ना तो बहुत ही अलग और बहुत ही प्यारा सा रहता है। घर देखो झाड़ू पोछा जब हो जाता है ना, घर कितना साफ़ सफाई हो जाती है, कितना सुंदर हो जाता है। तो इसी तरह से ना रोज़ अपने आप को भी हमें ना बिल्कुल साफ़ रखना चाहिए। साफ़ इन द सेंस मन को हमें एक बार ता मतलब मन मन को एक बार साफ़ कर लेना चाहिए। बिल्कुल कोई भी चीज़ ना मन में जमा नहीं करनी चाहिए। जैसे कोई भी चीज़ किसी के ऊपर कोई द्वेष है, कुछ है, उस चीज़ को जब निकाल दोगे ना तो इसी तरह से चमक उठेगा हमारा मन भी। और उससे ना बाकी किसी को नहीं, बस हमें तो खुशी ज़रूर होगी। जो भी मन को साफ़ रखता है ना उनकी मन को खुशी बहुत होती है। तो अब मैं नहा धो के आ गई हूँ और साथ साथ में देखो आज ना बहुत बड़ा चेंजेस करने वाली हूँ मंदिर में, और इसीलिए बस इसी की तैयारी चल रही है। काफ़ी दिनों से मुझे मैंने इच्छा था कि मैं इस चीज़ को कैसे करूँ, मुझे समझ में नहीं आ रहा था कि मैं कैसे करूँ, किस तरह से एडजस्ट करूँ, लेकिन अल्टीमेटली भगवान के इच्छा से ये सारे चेंजेस हो गया है। नेक्स्ट वीडियो में मैं किस तरह से क्या चेंजेस किया है, क्या किया है, कैसे किया है, ये सारे डिटेल्स आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तब तक के लिए इस वीडियो को अभी एंड करती हूँ। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए सभी लोगों को बाय बाय दोस्तों, टेक केयर।